नमस्कार दर्शकों, यूट्यूब के मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है। आज मैं वीडियो लेकर आई हूँ धनु लगन व सिंह राशि के लिए वर्ष 2023 का राशिफल। जो मेरे नए दर्शक हैं उनको मैं बता दूँ कि धनु लगन व सिंह राशि का क्या अर्थ है। यह आपकी लगन कुंडली है, इसके पहले भाव में नौ नंबर लिखा है, इसका अर्थ है आपका धनु लगन है। चंद्रमा भाग्य भाव में बैठा है पाँच नंबर में, इसका अर्थ है आपकी सिंह राशि। यानी आपका कॉम्बिनेशन अगर धनु लगन व सिंह राशि का बनता है तो आप ये वीडियो देखकर लाभ उठा सकते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे धनु लगन व सिंह राशि के लिए वर्ष 2023 में ग्रहों का गोचर क्या रहेगा। बात करें धनु लगन से तो वर्ष के आरंभ में शनि महाराज कुटुंब के भाव में होंगे और 17 जनवरी 2023 को शनि महाराज तीसरे भाव में चले जाएंगे कुंभ राशि में, और शनि महाराज तीन छः ग्यारह का अच्छा फल देते हैं। यानी धनु लगन से शनि महाराज पॉजिटिव हो जाएंगे 17 जनवरी 2023 से मार्च 2025 तक। वर्ष के आरंभ में देवगुरु बृहस्पति मीन राशि में चौथे भाव में होंगे और 21 अप्रैल के बाद पंचम में आ जाएंगे, जहां से देवगुरु बृहस्पति भी पॉजिटिव हो जाएंगे। पंचम में आके गुरु आपके लगन को, लाभ भाव को, भाग्य भाव को देखेंगे। अप्रैल से अक्टूबर तक आपके पंचम भाव में गुरु और राहु की युति रहेगी। अक्टूबर के बाद राहु राशि परिवर्तन करके आपके चौथे भाव में और केतु दशम में। सिंह राशि से बात करें तो वर्ष के आरंभ में शनि महाराज छठे होंगे, जो काफी पॉजिटिव होते हैं, और उसके बाद सत्रह जनवरी के बाद वो सप्तम में चले जाएंगे, यानी सप्तमी स्वराशि का हो जाएगा। वर्ष के आरंभ में देवगुरु बृहस्पति अष्टम में होंगे और इक्कीस अप्रैल के बाद वो भाग्य भाव में चले जाएंगे, जहां का वो पॉजिटिव रिजल्ट देते हैं। और आपके भाग्य भाग्य भाव में अप्रैल से अक्टूबर तक गुरु और राहु की युति रहेगी। अक्टूबर के बाद राहु राशि परिवर्तन करके अष्टम में और केतु कुटुंब भाव में। ये मेन ग्रहों का गोचर है धनु लगन व सिंह राशि के लिए। तो आपको ये तो आइडिया हो गया है कि धनु लगन व सिंह राशि वो भाग्यशाली कॉम्बिनेशन है जिसके लिए ग्रहों की स्थिति काफी हद तक पॉजिटिव है। धनु लगन से शनि महाराज उस जगह गोचर करेंगे सत्रह जनवरी से जहां का वो बढ़िया रिजल्ट देते हैं, और देवगुरु बृहस्पति इक्कीस अप्रैल से वहां गोचर करेंगे जहां का वो बढ़िया फल देते हैं। यानी धनु लगन से गुरु और शनि दोनों पॉजिटिव। सिंह राशि से इक्कीस अप्रैल के बाद देवगुरु बृहस्पति भाग्य भाव में चले जाएंगे जहां का पॉजिटिव रिजल्ट देते हैं, और वर्ष के आरंभ में शनि महाराज भी सिंह राशि से पॉजिटिव होंगे। इसका मतलब इस कॉम्बिनेशन के जातकों को वर्ष 2023 में काफी अधिक उम्मीदें मिलनी चाहिए और उनके लिए काफी अच्छी अपॉर्चुनिटीज है। अगर सबसे पहले हम बात करें कैरियर के लिए, तो अगर आपकी कुंडली में गुरु की, मंगल की, सूर्य की, गुरु, मंगल, सूर्य या बुध की दशा या अंतर्दशा चल रही है, या किसी ऐसे ग्रह की दशा या अंतर्दशा चल रही है जो सप्तम या दशम भाव में बैठा है, तो इस वर्ष आपको जॉब अवश्य मिल सकती है, क्योंकि गोचर बहुत शानदार बना हुआ है। दशाएं आपकी यही होनी चाहिए, गुरु की, मंगल की, सूर्य की, बुध की दशा या अंतर्दशा हो तो जॉब मिलने की संभावना बहुत अधिक बन जाती है। आप अपनी वर्तमान जॉब को बदल सकते हैं और साथ ही इस वर्ष आपकी प्रमोशन की भी संभावना बनती है।
अक्टूबर के बाद आपका नौकरी में ट्रांसफ़र की संभावना बनती है। अगर आप सरकारी नौकरी में हैं तो अक्टूबर के बाद आपकी ट्रांसफ़र की संभावना बनती है। साथ ही जो जातक विदेश जाना चाहते हैं, अक्टूबर के बाद उनके विदेश जाने की भी संभावना बनती है। देवगुरु बृहस्पति आपके पंचम में बैठकर आपके भाग्य भाव को देखेंगे और सिंह राशि से देवगुरु बृहस्पति स्वयं भाग्य भाग में होंगे, जो इस बात का अर्थ है कि धनु लगन व सिंह राशि के जातकों का वर्ष 2023 में गोचर के हिसाब से भाग्य बहुत बली रहेगा। और बाई चांस आपकी कुंडली में सूर्य की दशा या अंतर्दशा चल रही होगी, फिर तो आपको भाग्य का पूरा ही पूरा साथ मिलने वाला है। विद्यार्थियों की बात करें तो गुरु का पंचम में आना इस बात का संकेत है कि विद्यार्थियों के लिए पढ़ने के लिए काफी अच्छा समय है। और जो दंपति संतान प्लान करना चाहते हैं उनके लिए संतान प्लान करने के लिए भी समय अच्छा है। और जो अपने विवाह के इंतजार में थे उनके विवाह होने की भी संभावना बनती है। लेकिन इसके साथ साथ कुछ बातें ऐसी भी हैं जो इस बात का संकेत दे रही हैं। पहली बात, खर्चे। इस वर्ष आपके खर्चे अधिक होंगे, आपको सेविंग करने में थोड़ी सी प्रॉब्लम होगी। आपको ऐसा लगेगा कि जैसे खर्चे इतने अधिक हो रहे हैं कि हमारी सेविंग नहीं हो पा रही। विशेषकर अक्टूबर के बाद, अक्टूबर के बाद आपके खर्चे जो हैं ज़्यादा बढ़ जाएंगे और सेविंग आपकी कम होगी। साथ ही अक्टूबर के बाद आप अपने परिवार में अगर आप ज्वाइंट फैमिली में रहते हैं तो कुटुंब में किसी प्रकार का विवाद होने की संभावना है। साथ ही अक्टूबर के बाद अपनी वाणी का इस्तेमाल सोच विचार के करिएगा। आपकी वाणी से कोई ऐसी बात निकल सकती है कि बनता हुआ काम आपका बिगड़ जाए। सावधानी धनु लगन व सिंह राशि के जातकों को रखनी पड़ेगी जुलाई से अक्टूबर के बीच में, जब शनि महाराज वक्री होंगे। उस समय आपको ऐसा लगेगा जैसे कामों की गति धीमी हो गई या कामों में किसी प्रकार की बाधा का अनुभव हो रहा है। तो कोशिश कर, से करिएगा जुलाई से अक्टूबर के बीच में किसी प्रकार का जोखिम मत लीजिएगा। अगर आप जॉब में हैं तो जॉब मत बदलिएगा और अगर आप व्यापार करते हैं तो व्यापार में किसी भी प्रकार के जोखिम से बचिएगा। तो दर्शकों, मेरा ये मानना है कि धनु लगन व सिंह राशि के लिए वर्ष 2023 बहत्तर परसेंट तक बढ़िया जाने वाला है। और अगर आपकी दशाएं और अधिक पॉजिटिव हुई, जैसे गुरु की, मंगल की, सूर्य की दशा या अंतर्दशा चल रही होगी तो बहत्तर से पचहत्तर भी जा सकता है। मैं आपको फिर बता दूं, ये मैं सिर्फ आपको गोचर बता रही हूँ। ये गोचर जब आपकी जन्म कुंडली की में चल रही दशाओं से सामंजस्य करेगा तभी हमें रिजल्ट मिलेगा, क्योंकि इस बात का हमेशा ध्यान रखिए कि गोचर की हमेशा बाद में सोचना, गोचर के बाद में सब के बारे में सबसे लास्ट में सोचा जाता है। सबसे पहले जातक की कुंडली की दशाएं देखी जाती हैं। जातक की कुंडली में जिस भाव से संबंधित दशा मिल रही होती है उसे उस समय में उस भाव से संबंधित फल ही मिलते हैं। अगर आपकी कुंडली में दशमेश बुध की दशा चल रही होगी तो कैरियर से संबंधित रिजल्ट मिलेंगे या विवाह से संबंधित रिजल्ट मिलेंगे, और अगर भाग्य सूर्य की दशा चल रही होगी तो भाग्य से संबंधित रिजल्ट मिलेंगे। दर्शकों, ये मेरा वीडियो था कि धनु लगन व सिंह राशि के लिए वर्ष 2023 बहत्तर परसेंट तक बढ़ जाने वाला है। आपको मेरा वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। इसके साथ ही अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं और आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे जब भी मैं अपने वीडियो अपलोड करूं उसके नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप मेरा वीडियो देख सकें। इसके साथ ही नमस्कार दर्शकों, जय माता दी।